अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी को मेरे दिल से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अगर आप एक पेट लवर है, अगर आप एक पेट rabbit खरीदना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि एक पेट rabbit खरीदने से पहले आपको क्या-क्या जानना जरूरी होता है, क्या-क्या विषय पर आपको ध्यान रखना है। क्योंकि दोस्तों rabbit खरीदने के बाद बहुत सारे लोग धोखा खा जाते हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ एक घटना भी बोलूंगा जो सुनकर आप थोड़ा सावधान भी हो सकते हो। दोस्तों मेरे हाथों में जो आप rabbit देख रहे हैं ये एक्चुअली अंगोरा है एंड इसका जो नाम है एंजल है, क्योंकि ये फीमेल है और ब्रीड है अंगोरा। तो मेरे घर से एक किलोमीटर दूर से मैंने खरीदा है। तो इसके ऊपर एक ब्लॉग भी आ चुका है मेरा ब्लॉग चैनल पर। अगर अभी तक आपने हमारा ब्लॉग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मेरा ब्लॉग चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप Assam Krishi TV चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। तो बिना किसी देर के चलिए इसकी वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों welcome back to our channel. तो एक rabbit खरीदने से पहले सबसे पहले आपको यह जानना होगा कि ये ओरिजिनल ब्रीड है या नहीं, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो क्रॉस ब्रीड या हाइब्रिड आपको देंगे और बोलेंगे कि ये ओरिजिनल ब्रीड है। तो सबसे पहले आपको ओरिजिनल ब्रीड के बारे में नॉलेज होना चाहिए। तो मेरे पास जो एंजल है एक्चुअली ओरिजिनल ब्रीड नहीं है, ये क्रॉस ब्रीड है, क्योंकि जो ओरिजिनल ब्रीड होते हैं उसका जो कान होते हैं, ईयर्स होते हैं, उनमें भी ज़्यादा से ज़्यादा बाल होते हैं एंड मुंह जो है वो टेन परसेंट सिर्फ दिखाई देता है और नाइन्टी परसेंट गायब रहता है, क्योंकि मुंह में ज़्यादा से ज़्यादा बाल होते हैं। ठीक है, तो अगर आपके पास नॉलेज है तो आप कभी भी धोखा नहीं खाओगे। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ, सबसे पहले आपको ओरिजिनल ब्रीड के बारे में नॉलेज होना चाहिए। इस वक्त आप शायद सोच रहे हैं कि मैं कैसे पता करूँ कि ये ओरिजिनल ब्रीड है या नहीं। दोस्तों आपके पास मोबाइल है ना, क्यों ना होगा, आप तो मेरा वीडियो मोबाइल पर ही देख रहे हो। तो अगर आपके पास मोबाइल है तो यूट्यूब और गूगल पर आप सर्च करके ओरिजिनल ब्रीड के बारे में पता कर सकते हो। बहुत इंटरेस्टिंग है। मोबाइल है तो आप मोबाइल पर ही जो rabbit का ओरिजिनल ब्रीड है वो आप देख सकते हो। एंड दोस्तों नेक्स्ट जो है वो है मेल एंड फीमेल। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है एक rabbit खरीदने से पहले। दुनिया में अच्छे लोगों की मात्रा बहुत ही कम है, बुरे लोगों की ज़्यादा है। सो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ, कुछ ऐसा सेलर्स है जो लोग क्या करते हैं, मेल rabbit देकर आपको बोलेगा कि ये दोनों एक पेयर है, मेल एंड फीमेल है। तो एक दिन पहले मुझे एक मैसेज आया था व्हाट्सएप पर, क्योंकि मैंने यूट्यूब पर ऑलरेडी मेरा नंबर जो है, व्हाट्सएप नंबर जो है वो आप लोगों के साथ शेयर किया। सो उसमें से एक्चुअली एक लड़की ने मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज किया एंड कुछ फोटो भी शेयर किया कि सर मेरा जो rabbit है तो दोनों का जो जेंडर है प्लीज़ मुझे बताइए, क्योंकि मुझे नहीं पता चल रहा है। तो जब वो फ़ोटो भेजा तो मैंने देखा कि दोनों ही मेल है। तो मैंने उनको बोला कि हाँ आपके पास जो दो rabbit है वो दोनों ही मेल है। तो थोड़ा शौक भी हो चुका है क्योंकि वो बहुत शौक से मेल एंड फीमेल खरीदा था, लेकिन जो सेलर है वो एक्चुअली उनको धोखा दिया, दोनों ही मेल उसके पास सेल किया था। तो एक्चुअली एक rabbit खरीदने से पहले आपको मेल एंड फीमेल चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप rabbit का मेल फीमेल कैसे पता करना नहीं जानते हैं तो ऊपर आई बटन पर आपको वीडियो मिल जाएगा, वो आप देख सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट है हेल्दी एंड इलनेस। तो अगर कोई खरगोश बीमारी है तो आप कभी भी मत खरीदे, क्योंकि हो सकता है घर पर आने के बाद वो मर सकता है। सो जो rabbit बीमारी होते हैं वो एक्चुअली कूल रहता है, साइलेंट रहता है, ज़्यादा मूवमेंट नहीं करते हैं। एंड जो हेल्थी rabbit है वो ज़्यादा एक्टिव रहता है, दौड़ता है, कूदता है। सो rabbit खरीदने से पहले आपको ये भी चेक करना होगा। सबसे पहले तो आप उसका जो आँख है, ठीक है, आँख चेक कीजिए क्योंकि आँखों में बीमारी हो सकता है। कान चेक कीजिए, पॉसिबल हो तो जो पैर है उनका चारों पैर आप चेक कीजिए क्योंकि rabbit को पैरों में भी इन्फेक्शन रहता है जो एक्चुअली बालों के नीचे रहता है। सो एक rabbit खरीदने से पहले वो बीमारी है या हेल्थी है वो आप चेक कीजिए। दोस्तों नेक्स्ट है डाइट एंड प्लेस। जो सेलर है वो क्या फूड खरगोश को खिलाता था वो आपको जानना होगा, क्योंकि आपके घर में लेकर आने के बाद आप जो डाइट देंगे हो सकता है वो पहले जो खाया था उसके साथ मैच ना हो, जिसके बाद से उसका लूज मोशन भी हो सकता है, हेल्थ इशू भी हो सकता है। जो सेलर है उससे आप जान लीजिए कि rabbit को वो क्या खिलाता था, ठीक है, और धीरे धीरे आप जो खाने के लिए देना चाहते हैं वो चेंज कीजिए। अचानक कोई डाइट जो है वो आप चेंज मत कीजिए, rabbit का डाइजेस्टिंग सिस्टम में प्रॉब्लम आ सकता है। दोस्तों rabbit को बहुत ही कम जगह की ज़रूरत होती है, सो इसलिए rabbit खरीदने जाने से पहले आपको कहाँ पर रखेंगे इस बातों पर आपको ध्यान देना होगा, क्योंकि जो rabbit का प्रेडिटर है वो ज़्यादा है, जैसे कि कैट्स, डॉग्स, फॉक्स, ठीक है। तो इन शिकारी जानवर से बचाने के लिए आप एक अच्छा सा केज बनाइए ताकि वहाँ पर वो सुरक्षित रह पाए। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, एक rabbit का जो केस का साइज होता है वो तीन फीट बाई तीन फीट होते हैं। दोस्तों नेक्स्ट एंड लास्ट है प्राइस। तो प्राइस भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि कुछ जो सेलर से वो ज़्यादा प्राइस मांगते हैं, इसलिए आपको प्राइस भी जानना जरूरी है। तो rabbit का जो प्राइस है वो डिपेंड करता है आप कहाँ पर रहते हैं और कितना प्रोडक्शन वहाँ पर हो रहा है। तो चाहे कोई भी चीज़ हो, खरीदने से पहले bargaining is the most important, आप ज़रूर बार्गेनिंग कीजिए। तो rabbit का प्राइस मैं एक्चुअली डायरेक्टली नहीं कहूँगा, क्योंकि rabbit का जो प्राइस है वो डिपेंड करता है आप कहाँ पर रहते हैं, ठीक है। सो इसलिए प्राइस मैं नहीं बताऊंगा। तो rabbit का जो प्राइस है वो भी आप यूट्यूब पर सर्च करके देख सकते हो, बहुत सारे वीडियोस भी है। तो I hope ये जो वीडियो है आपको बहुत ही हेल्प करेगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक कीजिए, हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। दोस्तों मिलते हैं कोई दूसरी वीडियो के साथ, खुश रहे, मस्त रहे, हमारे चैनल से जुड़े रहे। खुदा हाफिज़।